बहुत ही सद्कार योग पत्रकार दोस्तो सार्यानू सब्सक्रीकाल वाहिगुल जी का खालसा वाहिगुल जी की पते हैं अजब्पा इत्थे सिर्सा दे विच एक पत्रकार वारता दे रूप दे विच इकठे होएं गल्लबाद करने कर रहे हैं अजबी गल्लबाद दा जीड़ा मेन अजण्डा है जिस करक्यापण में पत्रकार वारता करनी पह रहे हैं जिस तरह अठारा त्रीक तो सरकार ने एक प्रकिरिया शुरू किती के यसे कि एम्सपी दे लेग कमेटी बना रहे हैं वो दा नोटिफिकेशन भी आ गया ते उस्तो बाद जैस्तरां दे सरकार दी ब्यान बाजी है साड़े खेती बड़ी मंत्री दी जैस्तरां दी ब्यान बाजी है एक अल्ला अज लोकां दे समने देश दे समने जानियां बहुत कि एसी लगातार केंदे आएं कि सानु सरकार संवे केंदी सी कि मेटी बनावन दो त्यार आए दे सनु ना देन किसान एसकेम अपने आदमियां दे ना देवी ती असी हर बार एक एंदे आ रहे सी उनना नू चिठियां लेख लेके किया कि देखो सानु जहिंगा गल्लाद विश्वाश नहीं कि सरकार की करेगी सानु कटो कट पहला आए ता दसे के कि मेटी होएगी के जी उदा चेयर परसन कोण होएगा कि में कम करूगी जेडाओ कम करूगी कि जेडी योदी रिकमेंडेशन्स होण गियां उनना नू सरकार लागू करनली पाबंद होएगी कि ग देती है तो चुप चपी ते लगातार बदराम करन दी कोशिश किती है इसके मनों नहीं नदी पेश गई की किता फिर चक्के कि एकदम नोटिफाई करती कमेटी और ओप कमेटी देवे जेड़े आदमी यां जेड़ा सानु डार सी है उन्हों तुसी नोट कर लेओ के जेड ती ओ लोक ने जिनना ने कनूना दी पेरवाई की थी उन्हा कंड़े तेन कनून बनके आये लोका ने जीदी खत्र जीदे खलाब तेरा महिने लड़ाई लड़ी बोडरा दे बैठके और उन्हा कमेट कनूना दी ड्राफ्टिंग करन वाले लोक उन्हा कनूना दी वकालत कर वाले लोग और रहेंदी का ज़रा सारी अपसर्शाही पारू करके बठाती जड़े किसान भी बाहे ने पंज साधे तो बार पहली तक आले है जड़े लोकाने अंदोलन नहीं लड़ेया अंदोलन दे बच हेस्सा ही नी बने उनना लोकां दा इस कमेटी ना कोई तोखनी बन जड़े आके एक कहीं दे रहे ने तोमर साबनों के जी कनून बहुत बढ़ी अने ना कनून लागू करो ओ लोग इस कमेटी जबठा रखे ने जहां जेड़े यहां असी सार्णा सार्णा मनना है के डबल जू टीयो एक कह रहे है के पार्थ अपने किसान नानों MSP देनी बं संस्ता करवा रही है तो जेड़े लोग को दे समर्थक ने वह संस्ता दे अपर तुसे अंदाजा लाओ उन्हां लोका दो की अमीद रखी जा सकती है कि उसाड़े किसानानों MSP देनगे सानुए सारे ख़त से जीदे करके सी टार्मन रेफ्रेंस दी का प्यां मगदी से कमेटी नोटिफाई करती है उसी उन विक्या तेसी उससे दन कहता सी के सानुए दे तो बहुत ही अमीद नहीं इस कमेटी तो उस दो बाद तो अमर साब दा ब्यान होदा है एक ब्यान एक देन यह देता कि जी असी कमेटी बनाती एस के मली तैन जगा शड़तियां तैन आद कि जी ने लिए ऐसी था कदे वाईदय नहीं किता आज यहता मतला साफ पह्रोत साफ नयत्यत सरकार दी के सानुनम एमएसँपी देने सानु पहले ंबता सीगा के सरकार ने मेसपी तो पाइठ रही है मेसपी नहीं एक मस्पी यह चैठी देश देक किसान नो जेंदा रखेगी सर्वाइव करदा रख सक दी है तो MSP और भी डाक्टर स्वामी नातन दे भार मुले निसार मिले था और अजिनना चे रो नहीं मिल दी उनना चे सपस्ट है कि किसान बच नी सकता देन बदन किसान दे सिर करजा चरदा जाएगा और उससे करजे देवचे सच्टा मिजदूर देना सरकार दी एक व्योंत बंदी है जी देते सरकार कम कर रहे हैं लेकिन असी कि स्थाना दे संगाठा ना असी लड़ रहे हैं पिछले दिना देवच्च प्रोग्राम दित्ते काई सिगे कि असी अगली लडाई या जड़ी ओ लड़ांगे टेक्के न लेना वक्रिया ने जड़े गैर राजनीत के तौरते लोग मेंते ने ओधा संपूरन तौरते से बाइकट कर दो जिसमें हमारी पीछे दिल्ली में मीटिंग हुई थी उसमें जो डिसीजिशन है जो सरकार हमारे वादा खिलाफी की तरफ तो चली रही है आप लोगों को सब को मालूम है और जैसे कल के ब्यान से भी आपने देख लिया होगा कि कितना एक पल्टा मारा उन्होंने कि हमने कभी वादा ही नहीं किया और हम इसमें उपर कोई कमिट को है हमारा विचार नहीं है तो यह इस से बड़ा और कोई शड़ेंतर नहीं हो सकता जो हमारे प्रोग् प्रोग्राम करने जा रहा है पूरा हरियाना पंजाब यूपी राजस्तान से बहुत बड़े इकट होने जा रहा है तो हम उनको उनकी शहादत को नमन करते हुए सभी किसान वहाँ पर नितित्यार होगी वहां पर वह बढ़ी पंचैत हो उसमें जो डिसीजिन लिये जाएं राजनितिक और राजनितिक संग्ठन जो आज पूरी तरह संग्ठित है और वो किसानों की लड़ाई हर हाल तक लड़ता रहेगा जो राजनिति करने वाले हैं वो अपने अलग से ब्यान देते रहें उसका हमें कोई लेना देना नहीं है उनकी क्या आगे की उन्होंने भूमि वाले हैं जो हमारे से कॉंटेक्ट में हैं जितने वी एह राजनितिक संग्ठन है वो एक देश की बहुत बड़ी ताकत बनेंगे और सरकार को जो करने के लिए मजबूर करें जो MSP नो लेके एक नोटिफिकेशन जारी किता है सरकार ने एक बड़ा शडियंतर है क्योंकि SKM दी डिमांड सी के स्वामी नाथन आयोग दी रिपोर्ट दे मुतावक जैने सीटू प्लस 50 परसेंट देनार रेट निर्दा अर्थ करके सरकार कानून बनावे खरीदी गरंटी देवे ये साधी डिमांड सी लेकिन जो नोटिफिकेशन जारी किता है इदे विचे इस दा किते कोई जिकर नी है बलके सरकार ने आवदे 26 बंदे उदे विचे शामल करके SKM नों के है कि तुसी 30 बंदे दे रो सब्सक्राइब पहले करता है कि जदो मीटिंग हो और फेर के में हो गी जिते एक पासे 26 बंदे खड़े ने और एक पासे तेन्द बंदे खड़ने ता जड़े तेन्द बंदे ने ओना दी रहे उदे विचे शामिल के में हो ये एक बड़ी साजिश है क्योंकि जीरियां ची सब्सक्राइब पास किता है ताके इसे दोबारा तो लोकां दे विचे जाके उसना विरोध ना कर सकी पर सकी नॉन पोलिटिकल पूरी तरह नाड़ द्रिड सकल्प लेके जो उनना दिया मंगा सी MSP नो लेके और लखीम पूर खीरी दे इंसाफ नो लेके वो ऐसे पूरी द करांगे बलके असी अवदे अंदोलना रही एक मंग करांगे सरकारतों के एक कनून बनाया जाओ बैठे कोई ती उसमें फैंसला लियादा था कि 31 जुलाई को सहीद उद्रम सिंग की जैनती है सुनाम में एक बड़े ताम जहां के साथ तमाम हमारी साथ के करीफ जथे बंद पर हम दबाव बनाने के लिए सरकार पर सरकार तो दोखा करती आ रही है किसान के साथ किसान तेरा महिने लड़ाई लड़ी सरकार ने कहा था कि आप आंदोनों ठालीजी हम आपकी MSP के उपर भी कमेटी बना देंगे आज MSP कमेटी में देखिए 39 मैं से और 27 लोग जो सरकार के मिच रहा थार कके संब ost दू के सरकार के गुलाम को लिया गांगे की सान कि किसान की पैरिफिकरने के नाम पर æा पांस लोगों को लिए ती ना तीकरी ब़ोटर ना शूंप पर अगाजी पर चाखेलогाrences की कोई लड़ाई नीन लड़ी और ऐसे लोगों QU सरकार जो है अपने पीठों को जो है जो किसान के नाम पर बख्लारी एग खरतियु करेंगे और अमारी अप लोग तीनी बड़ी लड़ाई-लड़ी है पूरी दुनिया वाज दिखा दिया है किसान न तेरा महिने के तरे ताना सा कर रही है कि हमने किर्शी मंत्री का ब्याना है तो मरगा कल गया ख़वारों में उसने कहा कि हमने तो को वाइदा नहीं किया कितने जूटे लोग हैं यह जूटे हैं लेकिन किसान संग्र एक से बड़े तानाशा को जो खानेया काम करेंगे पिछे जो आगे देखा और आगे फिर हमारी निती बढ़ने लग रही है किस डंक्सर कैसे आगे बढ़ाना है तो हम आगे सभी साथियों जो पत्रकार मौद्ध पहुंचे मैं सभी का धन्यवाद करता हूँ इसी में जो आए जो तरह से परकार में आपने कहा कि वाज़ा कि लापी कर रही है तो अगला में